Hello friends, this is SP. Welcome to अधिगम मंच। We are present here with another new session that is Child Psychology Important Question Series. Friends, मनोविज्ञान से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन श्रृंखला के इस सीरीज में आज जो हम करने वाले हैं वो रहेगा वृद्धि एवं विकास। वृद्धि एवं विकास से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करेंगे। इससे पहले हम ग्रोथ एंड डेवलपमेंट से संबंधित पार्ट वन कर चुके हैं, उसमें हमने महत्वपूर्ण क्वेश्चन discuss किए थे। तो आज जो discuss करने वाले हैं वो भी बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। बेसिकली ये जो सीरीज़ कर रहे हैं हम CTET-2020 की दृष्टि से कर रहे हैं। इसके साथ साथ जहाँ कहीं भी चाइल्ड साइकोलॉजी यानी कि बाल मनोविज्ञान पूछा जाता है वहाँ के लिए ये इंपॉर्टेंट है, चाहे वो यूपी टेट हो, सुपर टेट हो, एमपी टेट हो, एस टेट हो और कोई भी स्टेट टेट हो, उसके साथ साथ कोई भी Teaching Exams हो। आइए शुरू करते हैं ये सीरीज। तो ये रहा आज के लिए फर्स्ट क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन ये रहा। पहला क्वेश्चन कहता है which of the following is the first step of growth and development. Friends, निम्नलिखित में से कौन सा वृद्धि और विकास का प्रथम चरण है? वृद्धि एवं विकास का प्रथम चरण है। सीधा सीधा या सिंपली कह सकते हैं कि जो विकास है किस क्षेत्र में सबसे पहले होता है। किसी बच्चे का विकास किस क्षेत्र में होता है? सामाजिक विकास होता है, नैतिक विकास होता है, शारीरिक विकास होता है या फिर मानसिक विकास होता है। तो फ्रेंड्स, किसी भी बच्चे का जो विकास है वो माँ के गर्भ से ही शुरू हो जाता है, यानी कि जिसे हम प्रसवपूर्ण अवस्था कहते हैं या प्री नेटल एज। तो यहाँ पे बिल्कुल सही जो ऑप्शन रहेगा सी रहेगा। किसी भी बच्चे का जो विकास है उसका प्रथम चरण है वो शारीरिक विकास है, यानी किसी बच्चे का जो विकास शुरू होता है वो फिजिकल डेवलपमेंट से शुरू होता है। तो क्वेश्चन नंबर ए का सी ऑप्शन बिल्कुल सही होता है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट ईयर क्वेश्चन नंबर टू। निम्नलिखित में से कौन विकास में आनुवंशिकता के प्रभाव का सर्वाधिक उपयुक्त वर्णन करता है? फ्रेंड्स, डेवलपमेंट की जब भी हम बात करते हैं तो जो हेरिडिटी है, माँ बाप से आए जो विशेषता है बच्चे में, यानी कि आनुवंशिकता, उसका प्रभाव सर्वाधिक उपयुक्त वर्णन करता है निम्नलिखित में से। आनुवंशिकता यह तय करती है कि हम कहाँ तक जाएंगे, इस बात को तय करती है कि हम कहाँ तक जा सकते हैं, या फिर यह बात, यह इस बात का मुख्य निर्धारक है कि हम कहाँ तक जाएंगे, या फिर डी ऑप्शन कहता है यह इस बात का मुख्य निर्धारक है कि हम कहाँ तक जा सकते हैं। फ्रेंड्स, सिर्फ आनुवंशिकता से किसी भी बच्चे के विकास का एक अनुमान, एक सटीक आकलन नहीं किया जा सकता, ठीक है। तो सिर्फ यहाँ पे हम डी ऑप्शन की तरफ जाएंगे। डी ऑप्शन कहता है इस बात का मुख्य निर्धारक है, यानी एक निर्धारक मात्र हो सकता है कि हम कहाँ तक जा सकते हैं। हम कहाँ तक जाने से मतलब है किसी बच्चे का विकास कहाँ तक जाएगा, यानी कि जीन द्वारा, माँ बाप के जीन द्वारा बच्चे में जो भी विशेषताएं हैं वो इस बात का निर्धारक हो सकती हैं, मतलब कहाँ तक जाएगा, जा सकता है बच्चा। सिर्फ बिल्कुल मुख्य निर्धारक नहीं कि वो वहाँ तक जाएगा ही जाएगा, हम सिर्फ कह सकते हैं कि वो कहाँ तक जा सकता है। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू का डी ऑप्शन बिल्कुल सही होता है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट ईयर क्वेश्चन नंबर थ्री।
गिरोह अवस्था किस आयु वर्ग एवं विलंब विकास से संबंधित है? Gang age associated with age and delayed development age. गिरोह अवस्था का संबंध किससे है? ठीक है, तीन से छः वर्ष एवं भाषा, यानी कि इस तीन से छः वर्ष की जो अवस्था है ये, या भाषा विकास, या फिर आठ से दस वर्ष की अवस्था, या फिर समाजीकरण, या फिर सोलह से उन्नीस वर्ष की अवस्था जिसमें नैतिकता से संबंधित विकास शुरू हो जाता है, या फिर डी की बात करें तो सोलह से नौ वर्ष की अवस्था जहाँ पे संज्ञानात्मक विकास बच्चे का शुरू हो जाता है। तो फ्रेंड्स सबसे पहले तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये कि गैंग एज किस अवस्था को कहा जाता है। गैंग एज की जब भी हम बात करें तो फ्रेंड्स बी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा यहाँ पे। जब भी हम चाइल्डहुड की बात करते हैं फ्रेंड्स, यानी कि बाल्य अवस्था जो दो से बारह वर्ष की बाल्य अवस्था है, ठीक है, तो बाल्य अवस्था के भी दो पार्ट कर दिए जाते हैं, दो से छः वर्ष की अवस्था जिसे पूर्व बाल्य अवस्था यानी कि अर्ली चाइल्डहुड, छः से बारह वर्ष की जो अवस्था होती है, ठीक है, उसे लेटर चाइल्डहुड यानी कि उत्तर बाल्य अवस्था। तो फ्रेंड्स दो से छः वर्ष की अवस्था में बच्चा गिरोह यानी कि ग्रुप में रहना प्रारंभ नहीं करता, ठीक है। छः से दो वर्ष, दो से छः वर्ष की अवस्था की यदि हम बात करें तो उसमें इसको यानी कि प्री गैंग एज कहते हैं। बिल्कुल नोट कर लीजिए, दो से छः वर्ष की अवस्था जो है अर्ली चाइल्डहुड, वो प्री गैंग एज है, जिसमें बच्चा इसे प्री स्कूल एज भी कहते हैं, प्री गैंग एज भी कहते हैं। लेकिन क्वेश्चन के हिसाब से जो क्वेश्चन पूछा गया है यहाँ पे ऑप्शन में जाएंगे हम आठ से दस वर्ष यानी कि छः से बारह वर्ष की जो अवस्था है उसे गिरोह अवस्था कहते हैं। इस समय बच्चा अपने दोस्त, अपने पीयर्स के साथ रहना पसंद करता है, एक गिरोह, एक गैंग बना लेता है, एक ग्रुप में रहना प्रारंभ करता है। और इसी के साथ यदि हम कहें तो छः से बारह वर्ष यानी कि आठ से दस वर्ष की अवस्था में बच्चे में सामाजिक गुण विद्वान होने लगते हैं, यानी कि सामाजिक विकास हो जाता है। कुल मिला के इस अवस्था में बच्चे स्कूल का स्थायी सदस्य हो जाता है, यानी कि यह होगी छः से बारह वर्ष की अवस्था। उत्तर बाल्य अवस्था में बच्चे का गिरोह अवस्था यानी कि गैंग एज कहते हैं इसे, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट होता है, ठीक। इसी के साथ अब हम चलते हैं नेक्स्ट, ये रहा question number four. Question number four कहता है जीन और गुणसूत्र माता के गर्भ में गर्भ धारण के समय बालक में माता पिता से स्पेस पहलुओं को स्थानांतरित करते हैं। जीन और गुणसूत्र यानी कि जीन्स और जो क्रोमोसोम्स होते हैं उसके द्वारा जो बच्चे में विशेषताएं ट्रांसफ़र होती हैं वो किसके थ्रू होती हैं? पोषक, सामाजिक, नैतिक या फिर आनुवांशिक हेरिडेटरी जो गुण होते हैं उनको क्या कहते हैं? तो फ्रेंड्स वो सीधे सीधे सिंपली है, यानी कि आनुवांशिक हेरिडेटरी जो विशेषताएं होती हैं वो जीन और जीन या गुणसूत्र द्वारा माता-पिता से उनके बच्चों में ट्रांसफ़र होती हैं। तो क्वेश्चन नंबर फोर का ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही होगा। इसके साथ चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, बच्चों में प्रतिभाशालिता स्पेस के कारण हो सकता है, यानी कि giftedness in children can be attributed to. बच्चों में जो प्रतिभाशाली गुण विद्वान होता है, यानी कि बच्चा कोई भी गिफ्टेड है वो किस कारण से होगा, उसमें बहुत सारी प्रतिभा है, उसका संबंध किससे है, या कोई बच्चा बहुत ज़्यादा प्रतिभाशाली है, ब्रिलियंट है, तो उसका क्या एक मुख्य कारण है। ऑप्शन ए की तरफ चलते हैं। ऑप्शन ए कहता है सफल माता-पिता, एक अनुशासित दिनचर्या, या फिर आनुवंशिकता और वातावरण के बीच अंतःक्रिया, या फिर एक संसाधन समृद्ध वातावरण। फ्रेंड्स, किसी बच्चे का गॉड गिफ्टेड होना, ठीक है, प्रतिभा संपन्न होना, इस बात का निर्धारण करता है उस बच्चे की आनुवंशिकता और वातावरण के बीच अन्योन्य क्रिया। यानी कि किसी बच्चे के माता-पिता के द्वारा आई जो विशेषता है, जो आनुवंशिकता यानी वंशानुगत होते हैं, और उसका यदि वातावरण उसे बहुत अच्छा मिलता है, तो दोनों डिपेंड करते हैं कि बच्चा कितना गिफ्टेड है या प्रतिभा संपन्न है। प्रतिभा जो लेकर बच्चा पैदा होता है वो माँ के गर्भ से लेकर पैदा होता है, तो माँ के गर्भ से लेकर कोई भी चीज़, कोई भी विशेषता आएंगी तो उसका संबंध सीधा सीधा रहेगा फ्रेंड्स हेरिडिटी से, यानी कि उसकी आनुवंशिकता से। तो यहाँ पे हम देख पा रहे हैं क्वेश्चन नंबर फाइव का सी ऑप्शन बिल्कुल सही होता है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स। इनमें से एक बाह्य कारक है जो एक बालक के वृद्धि और विकास को प्रभावित करता है, यानी कि कौन सा एक कारक है जो बच्चे के वृद्धि एवं विकास को प्रभावित करता है। शारीरिक बाह्य कारक की बात करेंगे हम, एक्सटर्नल फैक्टर जो रहेगा, यानी कि शारीरिक पर्यावरण, बुद्धिमत्ता, जैविक कारक, या फिर हम बात करें डी आनुवंशिकता। फ्रेंड्स हम देख पा रहे हैं डी, सी और बी तीनों के तीनों किसी भी बच्चे के इंटरनल फैक्टर हैं, चाहे हम इंटेलिजेंस की बात करें, चाहे हम, हम जैविक कारक यानी कि बायोलॉजिकल फैक्टर्स की बात करें या हेरिडिटी फैक्टर्स की बात करें, ठीक है। लेकिन जो बाह्य कारक है वो है उसकी शारीरिक पर्यावरण यानी कि फिजिकल एनवायरनमेंट। फिजिकल एनवायरनमेंट से मतलब है उसका भौतिक वातावरण जो बच्चे को उसके परिवेश में आने के बाद उसे प्राप्त होता है। तो कुल मिला के यहाँ पे ए ऑप्शन रहेगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स का ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही होता है। अब हम चलते हैं question number seven. Question number seven को कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन से पहले वो छूट गया, नेक्स्ट आएगा वो एट को कर लेते हैं। इनमें से कौन सा बाल विकास का एक सिद्धांत है, यानी कि which one of these is a principle of child development. बाल विकास का सिद्धांत निम्नलिखित में से कौन सा है? विकास परिपक्वन तथा अनुभव के बीच अन्योन्य क्रिया की वजह से घटित होता है, बिल्कुल सही है। अनुभव विकास का एकमात्र निर्धारक है, ठीक है। विकास प्रबलन तथा दंड के द्वारा सुनिश्चित किया जाता है, या फिर विकास प्रत्येक बच्चे की गति का सही ढंग से अनुमान लगा सकता है। फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर सेवन का यानी कि एट का ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट रहेगा। जब भी हम प्रिंसिपल्स ऑफ डेवलपमेंट, विकास के सिद्धांत की बात करते हैं तो यहाँ पे ए बिल्कुल करेक्ट रहेगा। विकास परिपक्वन यानी मैच्योरिटी से विकास का सीधा सीधा संबंध है। जिस तरह से बच्चा एज, एज मतलब जिस तरह से बच्चा मैच्योर होगा उसकी एज बढ़ती जाएगी, इस तरह से उसका विकास बढ़ता चला जाएगा। यानी मैच्योरिटी और यानी कि अनुभव, उसके एक्सपीरियंस से उसका सीधा सीधा संबंध है। बाकी बी सी डी की बात करें तो ये विकास का कोई भी सिद्धांत नहीं है। क्वेश्चन नंबर एट का ए ऑप्शन बिल्कुल सही होता है। अब हम चलते हैं question number nine. Question number nine है, which one of the following is an issue related to development. निम्नलिखित में से कौन सा विकास से संबंधित है? विकास से संबंधित कौन सा है निम्नलिखित में से देख लीजिए, यानी कि सहजात, अर्जित या फिर स्वाभाविक पोषण संबंधी या फिर प्रकृति पालन या फिर शैक्षणिक सह शैक्षणिक। फ्रेंड्स जब भी हम बात करते हैं विकास, विकास का सीधा सीधा संबंध है प्रकृति पालन यानी कि nature nurture. Basically nature nurture क्या है फ्रेंड्स? नेचर नर्चर डिबेट आज भी चल रही हुई है। नेचर नर्चर डिबेट है, नेचर का सीधा सीधा संबंध होता है बच्चे की हेरिडिटी यानी कि आनुवंशिकता से। यदि हम नर्चर की बात करें तो उसका संबंध होता है यानी कि इन्वायरमेंट से। हेरिडिटी की बात करें तो ये स्थायी होती है, बच्चे में आए हुए गुण विशेषताएं जो उसके माता पिता से आते हैं। यदि वातावरण की बात करें यानी कि नर्चर की बात करें, नर्चर का मतलब यहाँ पे होगा पोषण। पोषण मतलब जो बच्चे को वातावरण प्राप्त होता है। तो फ्रेंड विकास का सीधा सीधा संबंध नेचर और नर्चर से है। जिस तरह का उसे वातावरण यानी पोषण मिलेगा उस तरह से बच्चे का विकास निर्धारित होगा। जो हेरिडिटिक यानी कि आनुवंशिकता, आनुवांशिक विशेषता है वो बच्चा गर्भ से लेकर पैदा होता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे क्वेश्चन नंबर नाइन का सी ऑप्शन बिल्कुल सही होता है। नेक्स्ट चलते हैं इसके साथ question number ten. Question number seven छूटा हुआ है, उसे करेंगे, नेक्स्ट आने वाला है। टेन की तरफ चलते हैं, यानी कि प्राकृतिक पोषण विवाद में प्रकृति से क्या अभिप्राय है? What is meant by nature in nurture, nature nurture controversy, या फिर नेचर नर्चर डिबेट में प्रकृति पोषण का संबंध क्या है? प्रकृति पोषण में प्रकृति किस बात का प्रतीक है? हमारे आसपास का वातावरण, जैविकीय विशेषता या आनुवंशिक या वंशानुक्रम सूचना, या एक व्यक्ति की मूल वृत्ति, या भौतिक और सामाजिक संसार की जटिल शक्तियाँ। तो फ्रेंड्स यानी कि अभी मैंने लास्ट क्वेश्चन में discuss किया कि नेचर नर्चर डिबेट की जब भी बात होती है तो प्रकृति पोषण की जब भी बात होती है उसमें प्रकृति का जो संबंध है वो किसी भी व्यक्ति, किसी भी बच्चे के आनुवंशिकता, उस बच्चे के वंशानुक्रम से इसका सीधा सीधा संबंध होता है, जो उसके किसी भी बच्चे के माँ बाप द्वारा विशेषताएं जो जीन द्वारा आ गई होती हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ये रहा, यानी कि प्रकृति का संबंध होता है सीधा सीधा उसके आनुवंशिक विशेषताओं से। क्वेश्चन नंबर टेन का बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होता है। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर, हाँ जी एक और कर लेते हैं, एक दो क्वेश्चन और हैं। क्वेश्चन नंबर टेन के बाद क्वेश्चन नंबर इलेवन, विकास के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? यहाँ पे डेवलपमेंट की बात हो रही है, कौन सा कथन सही है? विकास जन्म से किशोर अवस्था तक आगे की ओर बढ़ता है, फिर पीछे की ओर बढ़ता है।
विकासात्मक परिवर्तन एक सीधी रेखा में जाते हैं, या फिर विकास भिन्न व्यक्तियों में भिन्न गति से होता है, या फिर हम बात करें विकास जन्म से किशोर अवस्था तक बहुत तीव्र गति से होता है और उसके बाद रुक जाता है। फ्रेंड्स, आप इंग्लिश में यदि रीड करना चाहें तो क्वेश्चन और ऑप्शन इसके इंग्लिश में भी हैं, उसे भी देख सकते हैं। ठीक है, तो हम बात कर रहे थे विकास से संबंधित कौन सा सही है, कौन सा कथन। तो फ्रेंड्स डी की बात करें, किशोर अवस्था तक तीव्र गति से होता है, हाँ सही कह सकते हैं कि किशोर अवस्था तक तीव्र गति से होता है, लेकिन उसके बाद रुक जाता है। तो किसी भी व्यक्ति का विकास कभी भी रुकता नहीं है, सिर्फ स्टे कर सकता है। ठीक है, यानी रिवर्स हो, रिवर्स मतलब रेखीय नहीं होता, वो स्पाइरल होता है, चक्रीय होता है किसी भी बच्चे का विकास, इसलिए डी ऑप्शन हट जाता है। विकास भिन्न व्यक्तियों में भिन्न गति से होता है, ये भी बात ठीक है, लेकिन यहाँ पे जो सही रहेगा विकासात्मक परिवर्तन एक सीधी रेखा में आगे जाता है, ये बिल्कुल गलत है, एक सीधी रेखा में नहीं चलता। जब विकास है किसी बच्चे का वो स्पाइरल होता है, चक्रीय होता है। फ्रेंड्स यहाँ पे सी ऑप्शन बिल्कुल सही होता है क्वेश्चन नंबर 11 का, विकास भिन्न व्यक्तियों में भिन्न गति से होता है। यदि दो भाई हैं या दो जुड़वा बच्चे भी हैं, दो जुड़वा बच्चे हैं, ठीक है, ट्विंस हैं, उनमें भी जो विकास की गति है भिन्न हो सकती है, ठीक है, लेकिन दिशा भी भिन्न हो सकती है, ठीक, लेकिन ऐसा नहीं है कि विकास जन्म से किशोर अवस्था तक आगे की ओर बढ़ता है और फिर पीछे की ओर, ए ऑप्शन भी हट जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर 11 का सी ऑप्शन बिल्कुल सही होता है। इसके साथ नेक्स्ट चलते हैं और हम क्वेश्चन नंबर 12। क्वेश्चन नंबर 12 करने से पहले फ्रेंड्स, यदि अभी तक आपने हमारा चैनल अधिगम मंच सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल पर जाएं, अधिगम मंच को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम CTET से रिलेटेड बहुत सारी क्लासेस कर चुके हैं। बेसिकली उसमें सबसे ज़्यादा हम चाइल्ड साइकोलॉजी कर रहे हैं। इसके साथ साथ हमने E V S, maths, pedagogy के क्वेश्चन सीरीज कर रखी है, E V S, N C E R T के 3 पार्ट कर चुके हैं, उसे जाकर देख सकते हैं। इंग्लिश और हिंदी पेडागोजी दोनों भी किए हुए हैं, ठीक है। तो इसके साथ अब देखते हैं question number twelve. Question number twelve है, व्यक्तिगत भिन्नता वंशानुगत कारकों तथा के बीच जटिल परस्पर क्रिया का परिणाम है। किसी भी बच्चे में जो इंडिविजुअल डिफरेंसेस पाया जाता है उसका क्या एक कारण है? जीन्स, किसी बच्चे की जीन्स या फिर आनुवांशिक बनावट या फिर जन्मजात लक्षण या फिर उसका वातावरण। व्यक्तिगत विभिन्नता वंशानुगत कारकों तथा के बीच जटिल परस्पर क्रिया का परिणाम है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन ए रहेगा जीन्स, सेकंड रहेगा आनुवांशिक बनावट, सी रहेगा जन्मजात लक्षण या फिर डी रहेगा वातावरण। तो किसी भी बच्चे में इंडिविजुअल डिफरेंसेस यानी कि वंशानुगत कारकों के बीच जो जटिलता है वो परस्पर किसका परिणाम है, वो किसी भी बच्चे के यानी कि जेनेटिक मेकअप यानी कि सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट रहेगा, यानी कि इनबॉर्न करैक्टरिस्टिक्स। जब भी कोई बच्चा अपने माँ के गर्भ से पैदा होता है, जो उसमें विशेषताएँ होती हैं, उस कारण दो बच्चे, ठीक है, या दो से अधिक बच्चे, बच्चों में इंडिविजुअल डिफरेंसेस यानी कि व्यक्तिगत विभिन्नताएँ पाई जाती हैं। ठीक, तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होता है। अब हम चलते हैं next question number thirteen. Friends question number thirteen से पहले क्वेश्चन नंबर सेवन जो छूटा हुआ था उसे कर लेते हैं। ये रहा क्वेश्चन नंबर सेवन इस सीरीज का। Which term best describe a child's physical growth. कौन सा शब्द एक बच्चे की शारीरिक वृद्धि को सबसे अच्छी तरह वर्णित करता है? निम्नलिखित में से किसी बच्चे की जो शारीरिक वृद्धि है यानी कि फिजिकल ग्रोथ है उसको अच्छी तरह से एक्सप्लेन करता है। यानी कि किसी बच्चे की जो फिजिकल ग्रोथ है वो गुणात्मक होती है, संकल्पनात्मक होती है यानी कि कॉन्सेप्चुअल होती है, या फिर मात्रात्मक होती है, या फिर डी ऑप्शन की तरफ चले हम तो असंगठित होती है यानी कि अनऑर्गेनाइज्ड होती है। दोबारा से देख लीजिए, यानी कि किसी बच्चे का जो फिजिकल ग्रोथ है वो क्वालिटेटिव होती है, कॉन्सेप्चुअल होती है, क्वांटिटेटिव होती है, या फिर और अनऑर्गेनाइज्ड होती है। तो फ्रेंड्स फिजिकल ग्रोथ की जब भी हम बात करें फ्रेंड, वृद्धि की बात करते हैं, बाल विकास में जब भी हम बाल विकास की बात करते हैं तो वहाँ पे वृद्धि एवं विकास दो टर्म पढ़ी जाती हैं। तो वृद्धि की जब भी हम बात करते हैं, वृद्धि मात्रात्मक होती है क्योंकि इसका सीधा सीधा मेजरमेंट आकलन किया जा सकता है। वृद्धि की हम बात करें तो किसी बच्चे की लंबाई हो गई, किसी बच्चे का वजन हो गया, ठीक है, किसी बच्चे की मोटाई हो गई, ये सब उसकी फिजिकल ग्रोथ में आते हैं। यानी कि इन सब का मापन किया जा सकता है, इन सबको हम नाप सकते हैं, ये घट बढ़ सकते हैं। तो कुल मिला के हम कह सकते हैं कि यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट रहेगा, यानी कि किसी बच्चे के जो शारीरिक वृद्धि है वो सीधी सीधी होती है, यानी कि क्वांटिटेटिव। यदि हम बात करते हैं फ्रेंड्स डेवलपमेंट की, तो डेवलपमेंट जो होता है क्वालिटेटिव यानी कि गुणात्मक। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेवन का सी ऑप्शन बिल्कुल सही होता है। इसके साथ फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर जो थर्टीन है ये आपके लिए होमवर्क रहेगा। ठीक, क्वेश्चन नंबर थर्टीन को आप रीड कर लीजिए और ऑप्शन पढ़ लीजिए। ऑप्शन मैं डिस्क्राइब करता हूँ, कमेंट बॉक्स में आपको बताना है कि इस क्वेश्चन का कौन सा जो ऑप्शन है बिल्कुल सही रहेगा। इसके साथ इस सेशन को मैं यहीं पर वाइंड अप करूँगा। तो देखिए ये रहा थर्टीन क्वेश्चन इस सेशन का। व्यक्तियों में एक दूसरे से भिन्नता क्यों होती है? व्यक्तियों में एक दूसरे से भिन्नता क्यों होती है? Why do individual differ from one another? वातावरण के प्रभाव के कारण, यानी कि दो व्यक्ति या दो बच्चे हैं एक दूसरे से भिन्न होते हैं, उनमें इंडिविजुअल डिफरेंसेस पाया जाता है, उसका क्या एक प्रमुख कारण हो सकता है या फिर होता है? वातावरण के प्रभाव के कारण ऐसा होता है, या फिर जन्मजात विशेषताओं के कारण ऐसा होता है, ठीक है, या फिर आन यानी वंशानुक्रम और वातावरण के बीच अन्योन्य क्रिया के कारण ऐसा होता है, या फिर प्रत्येक व्यक्ति को उसके माता-पिता के जीनों का भिन्न समुच्चय प्राप्त होने के कारण होता है। फ्रेंड्स, इंग्लिश में भी समझ लीजिए, क्वेश्चन दोबारा रिपीट करता हूँ। Why do individual differ from one another? Option A, option A है because of the impact of the environment, due to the inborn characteristics, due to interplay between heredity and environment, या डी ऑप्शन कहता है because each individual has received a different gene set from her parents या फिर हिज पेरेंट्स। तो फ्रेंड्स, ये आपके लिए होमवर्क है, आपको कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा ऑप्शन क्वेश्चन नंबर 13 का बिल्कुल करेक्ट रहेगा। फ्रेंड्स, लास्ट में यही कहना चाहूँगा, हमारे इस सेशन को लाइक करें, कमेंट करें और अपने फ्रेंड के साथ ज़रूर से ज़रूर शेयर करें। यदि अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करें क्योंकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। इसी के साथ मैं एसपी आपसे विदा लेता हूँ। नमस्कार।